इमली के आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि निर्मला सूर्य से बोलती है कि वो मालती से दूर रहे, उसकी आज जो हालत है सिर्फ उसी की वजह से है। निर्मला बोलती है कि मालती इस घर में सेफ नहीं है, इसलिए वो इसे यहाँ से ले जाएगी जब वो ठीक हो जाएगी। इमली अपने घाव पर पट्टी कर रही होती है, तभी वो निर्मला और सूर्या की बातें सुन लेती है। निर्मला सूर्या को सेल्फिश बोलती है और उससे बोलती है कि उनसे दूर रहे अगर उनकी ज़रा भी परवाह है तो। सूर्य बोलता है कि वो उनके बिना नहीं रह सकता। निर्मला सूर्या को थप्पड़ मार देती है। सूर्य इमली के कमरे में जाता है, उसका चोट लगा हुआ हाथ पकड़ लेता है और उसे सबके सामने ले आता है। सूर्य इमली को मालती की कंडीशन का जिम्मेदार ठहराता है। सूर्य इमली को घर से बाहर निकाल देता है और बोलता है कि क्या वो अपनी सफाई नहीं देगी। इमली बोलती है कि सूर्य उसकी सफाई डिज़र्व नहीं करता। सूर्य उसके मुंह पर दरवाज़ा बंद कर देता है। बारिश होने लगती है और इमली एक पेड़ के नीचे सहारा लेती है। मालती सूर्य को बताती है कि गुंडे उसके पास सूर्य की वजह से आए थे, इमली की वजह से नहीं, क्योंकि वो गुंडे सूर्य से बदला लेना चाहते थे। मालती सूर्य से बोलती है कि इमली भाग सकती थी लेकिन वो भागी नहीं और उसने उसकी जान बचाई। सूर्य भागता हुआ जाता है इमली को देखने और देखता है कि इमली को एक कार टक्कर मारने वाली है। इमली बेहोश होने वाली होती है, तभी वो इमली को बचा लेता है और घर वापस ले आता है। इमली बेहोश हो जाती है। सूर्य उसे सोफे पर लिटाता है और उसके ऊपर कंबल डालता है। सूर्य इमली की चोट पर मरहम लगाता है, तभी बिन्नी उसे देख लेती है। बिन्नी अनुपूर्णा के पास जाती है और उसे बोलती है कि उसके साथ चले। इमली को हेलुसिनेशन होती है और वो सूर्य को अगस्त्य समझ लेती है। सूर्य बोलता है कि वो अगस्त्य नहीं है। इमली को होश आ जाता है और वो सूर्य पर चिल्लाती है। सूर्य बोलता है कि उसे उसने इसलिए बचाया क्योंकि उसने मालती की जान बचाई। सूर्य बोलता है कि तुमने मुझे सच क्यों नहीं बताया। उसने उसे सच बताने का मौका ही नहीं दिया। इमली के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे कि सूर्य इमली से पूछता है कि तुमने रघु को देखा या नहीं, रघु यहाँ आया था या नहीं। ऐसे ही एपिसोड अपडेट के लिए देखते रहिए Mestarlet Entertainment.